Hello guys, welcome back to my channel baby vlog. तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं vibha और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं कि आप किस तरीके से अपने प्रेगनेंसी का टेस्ट खुद घर पे कर सकते हो। अगर आपके पास किट है तो भी और नहीं है तो भी आप ये कैसे जान सकते हो कि आप pregnant हो कि नहीं। मैं बहुत ही सटीक घरेलू उपाय लेकर आई हूँ आज आप लोग के लिए और इनको ट्राई करोगे तो आपको ज़रूर पता चल जाएगा कि आप pregnant हो कि नहीं हो विदाउट किट। तो अगर वीडियो पसंद आता है, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को शेयर भी करेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके। गाइस, माँ बनना लाइफ का एक ऐसा मोमेंट होता है हर लड़की के लिए, हर औरत के लिए कि उसको वो बयान नहीं कर सकती। उस टाइम पे वो इतनी एक्साइटेड, इतनी खुश, इतनी हैप्पी होती है कि उस समय उसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। लेकिन होता क्या है ना, जब आप pregnant होते हो तो आपको फर्स्ट वीक, सेकंड वीक तक तो पता ही नहीं चल पाता है कि आप pregnant हो कि नहीं हो। तो उस टाइम पे आप ना अपनी अच्छे से केयर कर पाते हो और ना ही आपको ये मालूम होता है कि आप pregnant हो या फिर आपके बॉडी में सिम्टम्स प्रेगनेंसी की वजह से आ रहे हैं, तो आपके प्रेगनेंसी मिसकैरेज होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आ, आपको ये जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैं आज यही बताने वाली हूँ। आपको कुछ घरेलू टिप्स देने वाली हूँ इस वीडियो में। तो सबसे अगर आपके पास वाइट टूथपेस्ट है तो आप ये टेस्ट बहुत ईजिली अपने घर में कर सकते हो। तो आपको इसमें करना क्या है कि आपको अपने सुबह की यूरिन जब आप करने जाते हो तो उसको कलेक्ट कर लेना है किसी भी डिस्पोजल बर्तन में या फिर कोई वेस्ट बर्तन में आप उसको निकाल सकते हो। वाई सुबह की यूरिन इसलिए कह रही हूँ गाइस क्योंकि उसमें अच्छे से अगर आपकी बॉडी में एच सी जी हार्मोन बन रहा होगा तो उसमें आपकी टॉयलेट में बहुत ही ईजिली वो हार्मोन आ जाएगा और आपका जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही सटीक आएगा। तो अपनी मॉर्निंग की यूरिन ही से आपको टेस्ट करना है। तो आपको करना क्या है कि आपकी जो यूरिन है उसमें एक चम्मच वाइट टूथपेस्ट उसमें मिलाइए और उसको अच्छे से फेंट लीजिए। फेंटने के बाद जब उसमें झाग बन जाएगी तो उसको कुछ मिनट के लिए आपको छोड़ना पड़ेगा। आप थोड़ी देर में पाओगे अगर आपकी यूरिन में एच सी जी हार्मोन आ गया होगा और आप pregnant हो गए तो आप पाओगे कि आपके कोलगेट के ऊपर ब्लू ब्लू कलर के कुछ पार्टिकल्स से आ गए हैं, जिससे कि आप ये जान सकते हो कि आप pregnant हो। अगर उसमें ऐसा ब्लू कलर का कोई भी पार्टिकल्स नहीं आते हैं तो इसका मतलब है कि आप pregnant नहीं हो। इसके बाद दूसरी तरीके से भी आप ट्राई कर सकते हो, आप चेक कर सकते हो घर में, वो है ब्लीच। तो ब्लीच के लिए भी आपको अपनी मॉर्निंग की ही यूरिन लेनी है। उसके लिए आपको क्या करना है कि किसी भी डिस्पोजल बर्तन में अपने यूरिन को ले लीजिए, उसमें एक चम्मच ब्लीच पाउडर मिला लीजिए और उसमें जब अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपके ब्लीच में बुलबुले दिखाई देते हैं तो रिज़ल्ट पॉजिटिव है, आपका ये pregnant होने का संकेत होता है। तीसरा है विनेगर। थोड़ी सी मात्रा में विनेगर लें और अपने पेशाब के सैंपल को उसमें मिक्स कर लें। अगर मिक्स करने के बाद विनेगर का रंग बदल जाता है तो समझिए कि पॉसिबिलिटी है गर्भवती होने की आपकी। तो चौथा आपको बताती हूँ मैं, चीनी, शक्कर। चीनी में थोड़ी सी मात्रा में पेशाब का सैंपल मिलाइए। अगर चीनी घुलने की बजाय गट्ठे जैसी बन जाती है ना, जैसे गुच्छे जैसे गुच्छे में बदल जाती है, तो इसका मतलब है कि आप गर्भवती हो सकते हो। इसके बाद आप अपना pregnency test डेटॉल के थ्रू भी कर सकते हो। एक शीशी में आपको 15 एम एल यूरिन लेना है और उतना ही डेटॉल लेना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। थोड़ी देर बाद अगर डेटॉल और यूरिन आपस में मिक्स हो गए थे और अलग-अलग हो जाते हैं, डेटॉल ऑयल के तरीके अलग तैरने लगता है, तो इसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट हैं। लेकिन अगर इसकी बजाय यूरिन और डेटॉल आपस में अच्छे से घुल मिल गए हैं, दूध की तरह सफ़ेदी जैसा पदार्थ बन गया है, तो समझ लीजिए कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। इसके बाद बेकिंग सोडा, दो चम्मच बेकिंग सोडा में एक चम्मच यूरिन को आपस में मिला लें। अगर थोड़ी देर बाद बुलबुले बनते हैं तो समझिए कि टेस्ट पॉजिटिव है। इसके अलावा आप साबुन से भी जान सकते हो कि आपकी प्रेगनेंसी है कि नहीं है। तो आपको करना क्या है कि एक बर्तन में साबुन और यूरिन को आपस में मिला के रख दें। अगर थोड़ी देर बाद उसमें बुलबुले बनते हैं तो समझ लीजिए कि आपका टेस्ट जो है वो पॉजिटिव है। इसके बाद आप का, एक कांच के ग्लास के ज़रिए भी ये ये टेस्ट कर सकते हैं। कांच के ग्लास में आपको यूरिन डाल दें अपना। कुछ देर बाद अगर यूरिन में एक सफ़ेद सी परत बन जाए तो समझिए कि आपका टेस्ट पॉजिटिव हो सकता है। अगर नहीं बनती है ये सफ़ेद सी लेयर तो आपका टेस्ट नेगेटिव। लेकिन ये ये वाला टेस्ट हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होता है, इसमें आप ये नहीं कह सकते कि आप प्रेग्नेंट हो। इसके बाद आपको सेकेंड चीज़ें भी ट्राई करनी पड़ेंगी। तो ये सारे टेस्ट आप घर में कर सकते हो, घरेलू उपाय हैं ये सब करने के। अगर इसके अलावा आपको श्योरिटी चाहिए तो आपको किट का यूज़ करना पड़ेगा अपनी pregnency test के लिए। और ये किट जो है बहुत ईजिली मार्केट में अवेलेबल होती हैं और इनका जो रिज़ल्ट है वो एकदम सटीक होता है। तो आप इनको ज़रूर अगर ट्राई, ये सारी चीज़ें ट्राई करने के बाद अगर आपको तसल्ली नहीं मिल रही है, आपको क्लियर नहीं हो रहा है कि आप प्रेग्नेंट हो कि नहीं हो, तो आपको किट का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। तो किट का यूज़ करने का तरीका सबका सेम होता है, कोई भी ब्रांड अलग-अलग हो सकते हैं पर किट जो है वो एक ही जैसी होती है। तो आप प्रेगनेंसी किट भी यूज़ कर सकते हैं। और गाइज़ मैंने जो भी आपको घरेलू टिप्स बताए हैं pregnency test करने के लिए, इसमें आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा करने से पहले। पहली बात तो बहुत ज़्यादा सफाई होनी चाहिए ये चीज़ें करने से पहले। आपके हाथ साफ़ होने चाहिए, आपका जो बर्तन आप यूज़ कर रहे हो वो साफ़ होना चाहिए, आप जिस चम्मच वगैरह से इस उसको मिक्स कर रहे हो वो सारी चीज़ें अच्छे से क्लीन होनी चाहिए, तभी ये रिज़ल्ट सही आते हैं, अदरवाइज़ इसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाती है। और अगर आप, सबसे बड़ी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि आपकी जो यूरिन है वो एकदम फ्रेश मॉर्निंग की होनी चाहिए, वो आपकी लेट लतीफ़ नहीं होनी चाहिए या दूसरी या तीसरी नहीं होनी चाहिए दिन की, क्योंकि उसमें एच सी जी हार्मोन के माध्यम से आप पता कर सकते हो कि आप प्रेग्नेंट हो। तो जो एच सी जी हार्मोन होता है वो आपका जब आप सो के उठते हो, पहली यूरिन आप जब जाते हो उसमें सबसे ज़्यादा लेवल उसका हाई होता है। तो उन उसकी वजह से ही अगर आप किट से भी कर रहे हो तो भी, और अगर आप इन सारी चीज़ों से भी कर रहे हो तो भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपकी यूरिन पहली होनी चाहिए दिन की, ताकि उसमें अच्छे से एचसीजी हार्मोन हो, ताकि आपका रिज़ल्ट सही आ सके। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको कुछ घरेलू टिप्स भी बताई। अगर आप करना चाहते हो, खुद से पहले जानना चाहते हो तो आप कर सकते हो, अदरवाइज़ आप किट लेके भी कर सकते हो। और अगर आप ये सारी चीज़ें कर चुके हो और आप डॉक्टर के पास जाना चाहोगे तो जाओगे तो वो भी आपको किट ही देगी आपको टेस्ट करने के लिए, और वहाँ पे भी आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आप प्रेग्नेंट हो। लेकिन ये सारी चीज़ें करके आप पहले ही हफ्ते में, दूसरे ही हफ्ते में आराम से ये जान सकते हो कि आप प्रेग्नेंट हो। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।